Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं हार्मोन्स एंड एंजाइम में दोनों में क्या अंतर है इसके बारे में बताने वाली हूँ। जैसा कि दोस्तों अंतःस्रावी, बाह्यस्रावी और मिश्रित ग्रंथि क्या है इसके बारे में बता चुकी हूँ। एंड पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, पैराथायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि एंड जनन ग्रंथि क्या है इसके बारे में भी बता चुकी हूँ। तो दोस्तों आज मैं बताने वाली हूँ कि एंजाइम और हार्मोन्स में क्या अंतर है। दोस्तों जैसा कि जो एंजाइम होता है वह बाह्य स्रावी होता है, यानी इसका रक्त से संपर्क नहीं होता है। यह ग्रंथि की नलिकाओं द्वारा, यानी कि इसमें एक नलिका होती है जिसके द्वारा अंगों तक ले जाया जाता है। और जो हार्मोन्स होता है वह अंतःस्रावी होती है, इसमें नलिका विहीन होती है, इसमें कोई नलिका नहीं होती है। यह हार्मोन्स को सीधे रक्त में छोड़ता है और रुधिर द्वारा समस्त शरीर में गति करता है। सभी एंजाइम्स जो है वह प्रोटीन होते हैं, जबकि सभी हार्मोन्स प्रोटीन नहीं होते हैं। यह स्वभाव से प्रोटीन, अमीनो अम्ल तथा स्टेरॉयड से व्युत्पन्न होते हैं। एंजाइम शरीर को बहुत कम मात्रा में आवश्यकता होती है और हार्मोन्स जो है, हार्मोन्स की अधिकता या कमी, यानी अधिक या कमी होने से बीमारी होती है। एंजाइम्स जो होते हैं उपापचय क्रियाओं में सीधे भाग लेते हैं, जबकि हार्मोन्स जो होते हैं उपापचय क्रियाओं में सीधे भाग नहीं लेते हैं। एंजाइम जो होते हैं रासायनिक क्रियाओं के बाद ज्यों के त्यों बचे रहते हैं और फिर से क्रिया में भाग ले सकते हैं। जो हार्मोन्स होते हैं वो रासायनिक क्रियाओं के बाद विघटित हो जाते हैं, इनका पुनः उपयोग नहीं हो सकता। एंजाइम जो होता है, एंजाइमों का स्रावित किया जाता है और एक ही स्थान पे कार्य करते हैं, जबकि हार्मोन्स का स्राव व सक्रिय विभिन्न स्थानों पर होता है। दोस्तों जैसे कि एंजाइम का आणविक भार बहुत अधिक होता है, जबकि हार्मोन्स का आणविक भार कम होता है। ये तो हुआ दोस्तों एंजाइम और हार्मोन में अंतर। दोस्तों कई बार पूछा जाता है, जैसे कि सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं, ये आप ध्यान में रखिएगा। किसी भी एंजाइम का नाम देकर के पूछिएगा ये क्या है, तो प्रोटीन ऑप्शन दिया रहेगा तो वो सही होगा। एंड दोस्तों ये तो हुई एंजाइम और हार्मोन्स में अंतर। अब दोनों में समानता क्या होती है दोस्तों, एंजाइम और हार्मोन्स में समानता क्या होती है? इसमें दोस्तों दोनों में समानता क्या होती है कि इसमें दोनों ही एंजाइम्स और हार्मोन्स दोनों ही भोजन से न प्राप्त होकर के कोशिकाओं द्वारा संश्लेषित किए जाते हैं, स्रावित किए जाते हैं। और दूसरा समानता है इसका शीघ्र घुलनशीलता का गुण होता है। तीसरा समानता होता है कि दोनों की बहुत ही कम मात्रा में आवश्यक होता है, आवश्यकता होती है। चौथा समानता होती है कि दोनों ही शरीर में संचित नहीं होते हैं। तो दोस्तों ये था हार्मोन्स और एंजाइम में अंतर और समानता, जिससे आपको एक दो क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। तो आई होप कि दोस्तों ये आपको समझ में आया होगा। ये छोटा सा वीडियो था बट वेरी इंपॉर्टेंट है।
तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।